हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं हूं निधि, आप सबका welcome करती हूँ Nidhi kitchen lifestyle channel पे। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप और आपके परिवार वाले सारे सुरक्षित होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में जो मैं आपके साथ रेमेडी शेयर कर रही हूँ ना, ये आपके सफेद हुए बालों को तो जड़ से काला बनाएगा ही बनाएगा, साथ ही साथ आपके बालों को सिल्की बनाएगा, घना बनाएगा और लंबा बनाएगा। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए। मैं जो भी रेमेडी आपके साथ शेयर करती हूँ बिल्कुल केमिकल फ्री होता है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं होता है और मैं सारे रेमेडी को पहले खुद पे ट्राई करती हूँ तभी आपके साथ शेयर करती हूँ। दोस्तों इसमें कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे पहली बार विजिट किए तो प्लीज एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आते रहेगी। वीडियो अगर पसंद आती है ना तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज की ये रेमेडी। इसमें ना ही मैं कोई मेहंदी इस्तेमाल करने वाली, ना ही इंडिगो इस्तेमाल करने वाली और ना ही आंवला। बनाने के लिए आपको सबसे पहले कोई क्लीन बाउल लेना है। फर्स्ट यहाँ मैं एक चम्मच इतना एलोवेरा जेल, मैं पतंजलि का एलोवेरा जेल मार्केट वाली ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो घर की फ्रेश भी जो लीफ में आता है ना जेल, वो भी ऐड कर सकते हैं। बहुत अच्छा काम करता है, हमारे बालों को नरिशमेंट पहुंचाता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ नारियल का तेल यानी कि कोकोनट ऑयल। आप सबको पता है कि नारियल का तेल सदियों से चला आ रहा है, हमारे बालों को जड़ से मजबूत बनाता है, हमारे प्री मैच्योर ग्रे हेयर्स को स्टॉप करता है। दोस्तों तो एक चम्मच इतना मैं यहाँ पे नारियल का तेल ली हूँ। दोस्तों मैं आपको एक बात बता देती हूँ, मैं जो भी इंग्रेडिएंट ऐड करते जाऊंगी इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करते जाऊंगी ताकि आगे हमें प्रॉब्लम ना हो मिक्स करने में, बिल्कुल अच्छी तरह से ये मिक्स होते रहे। अब मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ भृंगराज पाउडर। भृंगराज पाउडर एक ऐसा पाउडर है जो कि हमारे बालों को जड़ से काला बनाने में हेल्प करता है। तो भृंगराज की पत्तियां आप सबको पता है कि बहुत अच्छा काम करती है हमारे बालों के ऊपर। ईजिली आपको किसी भी बंसारी शॉप पे मिल जाएगा, आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले ली हूँ एक चम्मच इतना Coffee पाउडर। Coffee में होता है कैफेटीन जो कि हमारे मेलेनिन को करता है बूस्ट। तो दोस्तों आप इस तरह से सैसे भी यूज़ कर सकते हैं, या तो आप अगर शीशी में है तो वो भी आप एक चम्मच इतना यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। Coffee पाउडर ज़रूर ऐड कीजिएगा, ये हमारे बालों पे एक डार्क कलर लेके आता है, हमारे बालों को सिल्की एंड शाइनी बनाता है। अब मैं एक चीज़ और ऐड करने वाली हूँ, तो एक पाउडर है, ये है जटामांसी पाउडर। जी हाँ दोस्तों, ये एक ऐसा जड़ी बूटी है जो कि हमारे बालों को बिल्कुल जड़ से केमिकल फ्री काला बनाता है।
तो दोस्तों ये जटामांसी पाउडर आपको ईजिली किसी भी बंसारी शॉप पे मिल जाएगा या तो आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। आप इसे खरीद के अपने घर पे ज़रूर रखें क्योंकि ये किसी भी एज के लोग लगा सकते हैं, बच्चे हो बूढ़े हो, इसमें कोई भी केमिकल नहीं होता है। एक चम्मच इतना मात्र यहाँ पे डाल देना है, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। ये होममेड hair डाई बनकर रेडी हो जाएगा। दोस्तों लगाने का तरीका बहुत ही सिंपल है। जब भी आप इसे अपने बालों पे लगाएं तो बालों पे पहले से बहुत ज़्यादा ऑयलिंग नहीं होना चाहिए, तेल नहीं होना चाहिए। और इसमें हमने एक चम्मच इतना नारियल का तेल ऑलरेडी डाल रखा है जो कि आपके बालों को ड्राइनेस से बचाएगा, रूखापन से बचाएगा, बालों को नरिशमेंट पहुंचाएगा। तो इसे आप hair डाई ब्रश से लगा लें या तो आप टूथ ब्रश जो आती है ना बेकार वाली, उससे भी लगा सकते हैं। अगर कुछ भी नहीं है तो आप हाथों से भी इसे लगा सकते हैं। लगा के आपको एक घंटे के लिए रखना है। एक घंटा के बाद आपको केवल और केवल नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। नेक्स्ट डे शैम्पू कीजिएगा, रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आपको मिलने वाला है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर।